नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। खीरे को आपने सलाद के तौर पर तो ज़रूरी खाया होगा, पर उसकी सब्ज़ी ना ही आपने कभी सोची होगी और ना ही खाई होगी। मैंने सोचा खीरे को हम रोज़ सलाद में तो खाते ही हैं, आज इसकी सब्ज़ी बनाते हैं और ये इतनी स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है ना, इसे चाहे आप चावल के साथ खाएं या रोटी के साथ, काफ़ी बढ़िया लगती है। और इसके लिए मैंने यहाँ पर चार खीरे ले लिए मीडियम साइज़ के, इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। ऊपर नीचे से थोड़ा सा काट लेंगे और इसे इस तरह से लंबे टुकड़ों में काटेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने काट लिया है। अब कढ़ाई में हमें डालना है दो चम्मच जितना तेल। जैसे ही गर्म हो जाए ना तो ये जो हमने खीरा काट के रखा था वो डाल देना है और लगातार चलाते हुए इसे हमें अच्छे से इस तरह से भूनना है। तो यहाँ पर सबसे पहले इस तरह से खीरे को अच्छे से भूनें आप, तो इसी तरह से चलाते जाएं और तकरीबन इसे चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भूनना है। तो जब तक ये भुन रहा है ना, दूसरी साइड मैंने यहाँ पर ओखली ले ली है। इसके अंदर हम डालेंगे बारह से पंद्रह लहसुन और इसी के साथ ना आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसे हमें अच्छे से कूटना है। तो आप ये प्रोसेस मिक्सर जार में भी कर सकते हैं, दरदरा कूट पीस ले, पर ये जो कूटने से होता है ना इसका स्वाद काफ़ी बढ़िया आता है। तो जब भी आप ये सब्ज़ी बनाएं तो इस तरह से ओखली में कूट कर बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है, पर अगर आपके पास टाइम कम है तो आप मिक्सर जार में दरदरा पीस लें। और यहाँ पर मैंने ले लिया आधा कप घर की जमाई हुई फ्रेश दही, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला और दही के अंदर सारे मसाले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से दही के अंदर मसाले मिक्स कर लिया और ये मसाले वाली दही बनकर तैयार है। और यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए ना, तो आप देख सकते हैं ये जो खीरा है ना अच्छे से भुन गया है। इस पर आप देख सकते हैं हल्के हल्के मार्क्स भी आना शुरू हो गए हैं। तो बस इस तरह से इसे हमें प्लेट में निकाल लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से निकाल लिया और ये सब्ज़ी सच बता रही हूँ इतनी स्वादिष्ट लगती है ना। अब वही कढ़ाई के अंदर फिर से डाल देना है हमें सिर्फ एक चम्मच जितना ही तेल, थोड़ा सा है, थोड़ा सा हम एक चम्मच जितना तेल डाल देंगे और गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच जितना जीरा डालेंगे। तीन कटे हुए प्याज बारीक वाले, छोटे हैं तो तीन, बड़े हैं तो दो, और दो हरी मिर्ची कटी हुई। अच्छे से प्याज को भूनना है हमें, थोड़ा हल्का लाल हो जाए तब तक। तो बस इसी तरह से चलाते हुए भून ले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज कुछ इस तरह से हो गया। तो इसके अंदर हम डालेंगे जो हमने लहसुन और लाल मिर्च पाउडर को कूट के रखा था ना, वो डाल देना है। अच्छे से चलाते हुए इसे भूनना है और ये लहसुन और लाल मिर्च पाउडर का जो हमने कूट के डाला है ना, इससे कलर भी काफ़ी बढ़िया आ जाता है और ये इसका स्वाद भी बढ़ा देता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया और मिक्स करने के बाद ये मसाले वाली दही भी इसके अंदर डाल देनी है और इसे फिर से हमें अच्छे से लगातार चलाते हुए तेज़ आंच पर ही मिक्स करना है। अगर आप रुक जाते हैं तो दही फट सकती है, तो बस तेज़ आंच पर ही अच्छे से इसे मिक्स करते जाएं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और ये कुछ इस तरह से हो गया है। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कप जितना पानी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कप जितना पानी इसके अंदर मैंने डाल दिया है। एक बार अच्छे से इसे इस तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद ये जो बुनी हुई खीरा है ना, ये जो हमने खीरा भून के रखा था वो खीरा इसके अंदर डाल देना है और अच्छे से इसे खीरा डालने के बाद मिक्स करना है। ये सब्ज़ी बनाना भी काफ़ी आसान है, तेल भी इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है और खाने में भी काफ़ी बढ़िया लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद इसे ढककर हमें धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये बढ़िया सी मसालेदार खीरा की सब्ज़ी बनकर तैयार है। ये इतनी टेस्टी बनी थी ना, मैंने तो इसके साथ रोटी खाई, रोटी के साथ ही काफ़ी बढ़िया लगी है, पर चावल के साथ भी ये काफ़ी बढ़िया लगती है। तो यहाँ पर अच्छे से पक गई है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे हम अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ये Khire Ki Sabji बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी। आप सलाद के तौर पर तो खीरा खाते ही हैं, ऐसे भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी, कुछ अलग ही स्वाद आएगा ये सब्ज़ी का। चाहे आप इसे रोटी के साथ खाएं, चावल के साथ, तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताइए रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।